राधी राधी दोस्तों, इस पूरी दिन्या में उपस्तित क्रिश भक्तों के लिए सबसे अच्छा दिन आने वाला है। प्राप्त करने का प्लान बना रहे हैं, तो यह वीडियो आपके लिए। इस वीडियो में आपको बताएंगे कि आप वरिंदावन कैसे जाएं, काहार रुक्या कौन कौन से मंदुर में जाएं हमारे प्यारे क्रिश जी के जनम दिन में शामिल होने के लिए तो बिना किसी दे प्राश में वरिंदावन कैसे पहुच सकते हैं? वरिंदावन आने के लिए सबसे पहले आपको मतुरा आना रहता है, मतुरा सबी शहरों से बहुत ही अच्छी तरीके से कनेक्टेड है, आप मतुरा तक ट्रेन के माधियम से आ जाएं, ट्रेन को आप्शन सबसे सस्ता और अ चाहते हैं, तो दोज्दों कुछ बसे आपको direct वृंदावन के लिए भी मिल चाहती है। दोस्थो अगरा वाहें वक्त्वाइट के माधियम से वृंदावन आना चाहते हैं, आपके शहर से जो आप्शन सबसे ज़ादा अच्छा रहता है आप उससाब से यहाँ तक आ सकते हैं अब बात कर लेती कि जनमाश्यों में आपके वरिंदावन रुखने के लिए रूम का कितना खर्च आने वाला है तो नॉमल डेज में जो रूम आपको 400-500 में मिल जाता है उनका प्राइस दिवार के टाइम अल्मोस जस डबल हो जाता है क्योंकि बहुत जादा रश होता है उस समय तो मैं आपको तीन धर्मशाला बताने वाली हैं उनके एड्रेस और कॉंटाक नमबर के साथ सबसे पहली धर्मशाला है भारत सेवा सदन संगा यह रेलवे स्टेशन से मत 140 मीटर की दूरी पर इस्तित है नॉमल डेज में आप पर जो रूम 500 में मिलते हैं वही रूम जनमाश में आपको 1200 के बीच मिल जाएगा इनका एड्रेस और कॉंटाक नमबर मैं स्क्रीन पर मेंचन कर दूँगी दूसरे नमबर पर जो धर्मशाला है वो है व्रिंदा सेवा सदन यदि इसकी लोकेशन की बात की जाए तो यह प्रेम मंदर से इसकी दूरी माँ 200 मीटर की है और यहाँ पर भी जब बीच जादा होती है तो आपको रूम 1100 से 1300 से कम नहीं मिलेगा यह रहा इनका एड्रेस और कॉंटाक नमबर तीसरे नमबर पर जो धर्मशाला है वो है टूरिस फेसिलिटेशन सेंटर जिसकी दूरी रेलवे स्टेशन से 3 किलो मीटर की है यहाँ पर आप 1300 में 4 बेटरूम ले सकते हैं लेकिन अगर आपको और भी सस्ने में रुकना है तो आप डोर मैटरी में भी 200 रुपे पर बेट का चार्ज दे कर यहाँ रुक सकते हैं इनका एड्रेस और कॉंटाइक नमबर ये रहा स्क्रीन पर बागी मैं डिस्क्रिप्शन पर भी मेंशन कर दूंगी तो दोस्तों ये तो बात होगी कि आप व्रिंदावन में का रुक सकते हैं अब बात करते हैं कि कहा कहा जाएं अगर आप भगवान श्री केश का जनमोस्तव देखने जा रहे हैं तो इन पाजगों पर अवश्य जाएं जब भव्य और अलोकिक जनमोस्तव बनाये जाता हैं जब भक्त भक्ती और भगवान का संगम होता है सबसे पहला इस्तान है मथुरा श्री क्रिश जनमाश्टमी के पावन मौके पर भगवान काना जी की मुहक चवी देखने के लिए दूर दूसरे श्रदालू काना जी के जनमस्तान मथुरा पहुशते हैं भगवान श्री किश की जनम भूमी मथुरा की जनमाश्टमी दिव्य होती है मत्धुरा में जनमुस्थव के पावन परपस सभी मंदिरों को एक ही रंग से सजाया जाता है क्रिश जी के जनम के समय इन मंदिरों में एक साथ पुजा की जाती है पारम पर एक शंक मंदिर के गंटियों और मंद प्रजनों की द्वनी की कुँछ पूरे हदे को क्रिश मय बना देती है अगर आप मत्धुरा में क्रिश जी के जनमुस्थव में शामिल होना चाते हैं तब आप क्रिश जन भूमी जरूर चाहें लेकिन अगर भक्तों की अपार भीर की वज़े से आप जन भूमी में दर्शन नहीं कर पाएं तब आप जन भूमी से ही दो किलो मीटर की दूरी पहस्ति द्वारीकादीर श्री के मंदिर में जनमुस्थव में शामिल हो सकते हैं मतुरा में श्रीकेश जन्मस्थान एवं द्वारीकादीर मंदिर में राद 12 बज़े अभीशेख प्रारम हो जाता हैं दूसरा इस्तान है गोकुल मतुरा में जन्म लेने के बाद भगवान श्रीकेश को गोकुल लेज जाय गया था यहां की जन्माष्टमी को गोकुलाष्टमी के नम से जाना जाता है देश के बाकी इस्सों में जिस दिन जन्मा अश्टमी मनाई जाती है उसके एक दिन बाद यहां गोकुला अश्टमी काती है और बड़े ही धुमदाम से मनाया जाता है व्रिंदावन में भक्तों की वीर को देखते वे आप गोकुल में गोकुला अश्टमी के उत्सव में शामिल हो सकते हैं गोकुल में जन्मा अश्टमी का उत्सव सबसे अलग होता है और पूरा गोकुल कृष में होकर लोग गीद काता है या पर आप रादा रमन मंदिर और रादा दामोदर मंदिर में देशन कर सकते हैं तीसरा इस्तान है व्रिंदावन कई भी गूमते वे अगर आपको रादे रादे की गून सुनाई दे तो समझ जाएं कि आप व्रिंदावन में हैं क्रिश जी के भक्तों के हिदे में व्रिंदावन के एक खास जगह है। जनमुद्सव या होली के अफसरप पुरे ब्रज में भक्तों की अपार भीड होती है। लेकिन व्रिंदावन में उत्सव के अलावा भी हमेशा भक्तों की भीड रहती है। इस समय भी व्रिंदावन में भक्तों की बहुत अधिक संख्या में भीड़ आई वी हैं, जिसमें वाकिन निवासियों के साथ साथ भक्तों को भी परिशानी का सामना करना पड़ रहा हैं। जनमोच सव में शामिल होने के लिए आते हैं। तो की संख्या बहुत जादा बढ़ जाती हैं। बिहार जी के मंदर से कुछी दूरी पर राधावनलब जी का मंदर हैं। और यहां के लिए कहा जाता है कि श्री राधावनलब दर्शन अतिदिललब। इस मंदर में हम सब के प्रिये गुरु प्रेमानन जी महाराज भी दर्शन के लिए जाते हैं। बहुत से बग नए वरिंदावन में दर्शन करके वापस लोट जाते हैं। पुराने वरिंदावन में नहीं जाते हैं। यदि आप जन्मुत्सव में जा रहे हैं तो श्री राधा मदन मुवन जी मंदर जरू जाए। यह वरिंदावन का सबसे प्राचीन मंदर है। जन्मुत्सव के समय और बाकी अलग समय क्रिश जी की बगती में लीन होकर नत्य करते लोग आपको स्कॉन में मिलेंगे। यहाँ पर वक्तों की बगती सबसे अलग होती है। जन्मुच सब के समय पूरे स्कॉन में क्रिश्बक्ती की अलगी अनुबूती होती है। इन सब के अलावा भी जन्मुच सब में शामिल होने के लिए बहुत से मंदर हैं जैसे की गोवधन, नंदगाउं और बरसाना। अब बात करने थे कि वरिंदावन में खाने की क्या विवस्त है। इसके अलावा दूस्तों पूरे वरिंदावन में आपको हर जकल लसी जरूर देखने को मिलेगी। तो अगर आप वरिंदावन जाते हैं तो वरिंदावन की लसी का स्वाथ आपको जरूर चकना चाहिए। अब दोस्तों आखे में सबसे जरूरी बात करते हैं कि क्रिश्चन मार्श्वी पे आप व्रिंदावन मतुरा आ रहे हैं तब का कितना बज़ट लग सकता है ये बज़ट उन लोगों के लिए जो बज़ट टूर कर रहे हैं नॉर्मल होटल या धर्मशाला लेते हैं ट्रेन से अपनी यत्रा को पूरा करते हैं और या आप लोकल ट्रांस्पोर्ट का यूज करते हैं अगर आप क्रिश्वन मार्शवी पे दो दिन का प्लान कर रहे हैं तो आप मान के चले कि माँ 4,000 से 5,000 के बज़ट में बहुत ही अच्छे तरीके से इस प्यारी सी यत्रा को पूरा कर लेंगे दोस्तों इस बज़ट में होटेल, खाना, पीना और याँके लोकल ट्रांस्पोर्ट और मतुरा से व्रिंदावन आने के लिए जो भी खर्चा होता है वो सभी इसमें इंक्लूड़ेड है दोस्तों यहाँ पर मैंने आपको हर एक चोटी बड़ी जानकारी बहुत ही अच्छे हो सही तरीके से देने की कोशिश की है मैं आशा करती हूँ कि यह वीडियो आपकी जन्माश में पर व्रिंदावन ग्यात्रा में बहुत ही ज़ादा हेलफुल होगी और अगर आपके कोई वीडियो या क्वेशन है तो आप कमेंट में मुझसे पूछ सकते हैं दोस्तों वीडियो बनाने में बहुत ही ज़ादा मैनत लगती है तो अगर आपको यह वीडियो हेलफुल लगी हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अगर अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए मैं आशा करती हूँ कि जनमाश्मी के इस उत्सब पर आप सभी को लड़ू गोपाल जी के बहुत ही अच्छे दर्शन प्रापतू मिलते आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में राधी राधी